बिसमिल्लाइ रख्माली रहीम, अस्सलामु अलेकुम, अब्सक्राइब करें, वीडियो लिंक, ऑनलाइन क्लास, ग्रेट फोर, सब्जेक्ट मैट्स, टेट 5, 12, 20, 20 Students, open your math workbook, page number 14, आपका second chapter आज हम start करें, second chapter के आपका name है addition and subtraction, additions का मतलब होता है जमा करना, subtraction का मतलब होता है काटना, पहला topic है हमारे पास यहाँ पर addition, मतलब जमा करना, आज हम सीखेंगे कि दो values के दिर्मियान addition, means जमा उनको किस तरह किया जाता है, पहला देख लेते हैं A, जिसमें आपके पास दो values given है, और यहाँ पर आपके पास addition का sign लगा है, means हमें इन दोनों values को add करना है, जमा करना है, सबसे पहले आप अपने right hand से start करते हैं addition हमेशा, 5 प्लस 6, 5 और 6 कितना बनता है बिटा, 11, 11 टू डिजिट नमबर है, तो इसलिए हमना उसका एक one जो है, वो next number को carry दिया है, और उसका एक number हमने नीचे answer में mention किया है, 3 और 1, 4, 4 प्लस 4, 8 बनता है, 8 हमने आ रहा है one digit number है, इसलिए हमने 8 के आगे carry कोई नहीं दी, direct हमने 8 अपना answer में mention किया है, 9 प्लस 3, 12, 12 भी two digit number है, तो इसलिए हमने उसका one जो है, वो next number को carry दिया है, और 2 हमने नीचे answer में mention किया है, 2 प्लस 1, 3, 3 प्लस 7, 10, 10 हमारा two digit number है, लेकिन उसको हम पूरे को नीचे answer में लिखेंगे, क्यों, क्योंकि हमारे पास next number यहाँ पर given नहीं है, 2 के बाद, इसको हम carry दे सके, तो इसलिए हमने 10 अपना पूरा नीचे answer में mention किया है तो हमारी यह दोनों value उसको add करने के बाद हमारे पास यह answer आ रहा है, next पे चलते हैं, B, 7 प्लस 0, 7 answer आता है, 7 हमने आ रहा है, 1 digit number है, तो इसलिए हमने उसको direct नीचे लिखा है answer में, 4 प्लस 8, 12, 12, 2 digit number, इसलिए हमने उसका 1 next number को carry दिया, और 2 नीचे answer में mention किया, 2 प्लस 1, 3 3 प्लस 9, 12 again, तो 12 भी last time की तरह 1 उसको carry दिया, और 2 हमने नीचे answer में लिखा, 9 प्लस 1, 10, 10 प्लस 4, 14, 14 भी हम पूरा नीचे लिखेंगे, क्योंकि last time की तरह हमारे पास यह पर और number नहीं है, जिसको हम carry दे सकें, तो इसलिए हमने 14 अपना पूरा नीचे answer में mention किया, C, 9 प्लस 3, 12, 12 का 1 carry दे दिया, 1 प्लस 0, 1 उता है, 1 प्लस 4, 5, 5 नीचे answer में, 6 प्लस 2, 8, 5 प्लस 1, 6, D, 5 प्लस 4, 9, 4 प्लस 5, 9, 9 प्लस 6, 15, 15 तो डिजिट नंबर, इसलिए हमने 1 carry दे दिया और 5 नीचे answer में लिखा, 3 प्लस 1, 4, 4 प्लस 8, 12, E, 8 प्लस 7, 15, 4 प्लस 1 carry, 5, 5 प्लस 6, 11, 11 का 1 नीचे और 1, 2 के ओपर carry, 2 और 1, 3, 3 प्लस 5, 8, 8, 6 प्लस 3, 9, F, 6 प्लस 4, 10, 10 का हमने 1 carry उपर दे दिया और 0 नीचे लिखा, 9 प्लस 1, 10, 10 प्लस 7, 17, 8 प्लस 1, 9, 9 प्लस 6, 15, 15 हमने यह आपर mention किया, last time की तरह 1 carry और 5 नीचे answer में, 1 प्लस 1, 2, 2 प्लस 8, 10, G, 0 प्लस 0, 0 ही आता है, क्योंकि 0 की कोई value नीचे तो answer में भी हम 0 ही लिखेंगे, 5 प्लस 6, 11, 11, 9 प्लस 1, 10, 10 प्लस 3, 13, 13 का 1 carry दे दिया और 3 नीचे लिखा, 7 प्लस 1, 8, 8 प्लस 4, 12, 12 लिखा हमने यह आपर, 8 प्लस 1, 9, 6 प्लस 3, 9, 7 प्लस 4, 11, 11 का 1 नीचे, 1 next number को carry दिया, 2 प्लस 1, 3, 3 प्लस 5, 8, 8 लिखा, Hope आपको addition के topic समझाया हुआ कि हम दो values को किस तरह add कर सकते हैं, kindly submit your work assignment on Saturday 12, 12, 2020, thank you, Allah Hafiz